अस्सलाम वालेकुम अगर आपकी रोटियां भी फूलती नहीं हैं और गोल गोल नहीं बनती तो आपने सही वीडियो पर क्लिक किया है। वीडियो में लास्ट तक बने रहें और वीडियो ज़रा भी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो मैंने यहाँ पर आटा लिया है, आपको जितनी रिक्वायरमेंट हो आप उतना आटा ले लीजिए और आटे को अच्छे से छान लीजिए ताकि इसमें कोई गंदगी वगैरह ना हो। तो अब यहाँ पर हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो मैंने आटे के हिसाब से इसमें आधा चम्मच नमक ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर लीजिए और नमक को हम पहले आटे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बीच में एक होल बना देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसका soft आटा लगाना शुरू करेंगे, क्योंकि गर्मियों का सीज़न है तो हमने यहाँ पर नॉर्मल पानी लिया है। अगर सर्दियाँ होती हैं तो आप गर्म पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं, हल्के गुनगुने पानी का। रोटियों के लिए जो हम डो लगाते हैं उसे बनाते समय हमें कई बातों का ध्यान रखना पड़ता है। तो फर्स्ट स्टेप है हमारा कि हमने आटे में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर उसको इकट्ठा कर लिया है। तो देखिए आटा हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आटे को इकट्ठा करके हम उंगलियों की सहायता से इसमें कुछ गड्ढे से बना देंगे। थोड़ा सा इस पर पानी डालेंगे, पानी को मिक्स करके इसको फिर से गूंदना शुरू करेंगे और बस इसको छोड़ देंगे पाँच मिनट रेस्ट के लिए। तो देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं, आटा भी हमारा अच्छे से ठहर गया है। इस ऐसा करने से आटा बहुत soft हो जाता है और हमें ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं होती। तो देखिए मैंने यहाँ पर आटे को अच्छे से गूँथ लिया है। आप देख सकते हैं आटा हमारा कितना soft हो गया है। अब मैं यहाँ पर इसमें दो चम्मच ऑयल लगा दूँगी और इसके बाद मैं इसको फिर से गूँदूँगी। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि आटे में पहले से ही ऑयल या घी डाल देते हैं। हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जब हम कोई समोसे, मट्ठी ऐसी चीज़ बनाते हैं तब आटे में घी पहले डलता है। रोटियां बनाने के लिए जब हम आटे के ऊपर घी लगाते हैं तो आपको रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलेगा और आटा आपका काफ़ी देर तक अच्छा बना रहेगा। तो चलिए अब हम roti बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर तीन से चार पेड़े बनाकर रख लिए हैं और मैं सबसे पहले अपना हॉट पॉट तैयार कर लो, कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर हॉट पॉट तैयार कर लिया है। रोटियों को मैं बेल लूँगी। रोटियाँ बेलते समय हमें एक बात का और ध्यान रखना है, जिससे कि हमारी रोटियाँ एकदम फूली फूली बने। तो जब हम रोटियों को बेलें तो उसका जो बेलन होता है उसका दबाव हमें किनारों की तरफ रखना चाहिए। बीच से roti बिल्कुल भी पतली नहीं होनी चाहिए। अगर roti बीच से पतली हो गई तो आपकी roti बिल्कुल नहीं फूलेगी। तो यहाँ पर हम इसको तवे पर डाल देते हैं। इसको बहुत जल्दी ही हमें पलटना है, ज़्यादा देर नहीं लगानी। roti को हम फिर दूसरी तरफ से पलट देंगे और बस उतार कर हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। ये देखिए हमारी रोटियां कितनी गोल गोल और फूली फूली बनी हैं।
रोटियों को soft बनाए रखने के लिए एक और स्टेप है कि आप जब भी रोटियां बनाएं तो उस पर साथ के साथ घी लगा दें और उसको हॉट पॉट में रखकर ढककर रख दें। उससे आपकी रोटियां काफ़ी देर तक soft, मुलायम और बढ़िया बनी रहेंगी। तो आप देख सकते हैं हमारी roti कितनी soft है कि हमने इसको एक मुट्ठी में दबा लिया है और फिर से ये वही शेप में आ जाएगी। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।